Chartered accountancy, cost and management accountant, भैया ये दोनों Careers में इतना कंफ्यूजन चल रहा है, दिमाग में इतनी आंधी तूफान चल रही है इस टाइम, समझ नहीं आ रहा कि इन दोनों Careers में से हमारे लिए बेस्ट क्या रहेगा। इतना डिटेल में बात करेंगे कि आपके 99% डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। भैया 99 को ज़्यादा नहीं बोल दिया, देखो 90% डाउट्स ना आपके क्लियर हो जाएंगे ये वाला वीडियो देख के। ये थंबनेल आपने देख लिया, ये जो लिंक है आपको आई बटन में मिल जाएगा। वीडियो अगर देख ली है तो ये बचा हुआ जो वीडियो है 9% डाउट्स 110% क्लियर कर देगा। भाई ने बहुत मेहनत की है तुम्हारे। आ जाते हैं जी फटाफट से सीए और CMA। सीए का अगर बेसिक क्वालिफिकेशन देखें क्या रिक्वायरमेंट है सीए में एंट्री के लिए, 10+2 किसी भी स्ट्रीम से, ग्रेजुएशन चाहिए वो तो अलग चीज़ हो गई, लेकिन मिनिमम ये है 10+2 एनी स्ट्रीम। अब सीएमए इंस्टीट्यूट ने कहा कि भाई 10+2 तो आपके पास होना ही चाहिए, अगर ये नहीं है तो भी हम आपका Admission ले लेंगे। कैसे लेंगे? अगर आपने डिप्लोमा किया है स्टेट टेक्निकल बोर्ड से, आपने नेशनल डिप्लोमा इन कॉमर्स किया है फ्रॉम AICTE से, आपने diploma in rural service examination किया है, अगर ये सब कुछ आपने किया है तो भी हम आपका Admission ले लेते हैं। भैया ये डिफरेंट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से हुआ क्या, इससे स्कोप इंक्रीज हो गया, स्टूडेंट्स के आने के चांसेस इंक्रीज हो गए। डन। फीस की अगर बात करें, सीए का है 85,000 रुपीज़, CMA का है 75,000 रुपीज़। भैया ये तो इंस्टीट्यूट का फीस होगा ना? हाँ ये इंस्टीट्यूट का फीस है। अगर आप कोचिंग फीस लोगे तो 1.5 लाख रुपीज़ ऑफलाइन मोड में और लगभग 50,000 रुपीज़ ऑनलाइन मोड में। डन। सिलेबस क्या है जी? क्लियर और फिक्स्ड। क्या है? क्लियर और फिक्स्ड। रिटर्न है कि भैया 16 चैप्टर्स हैं, इन 16 चैप्टर्स के 112 टॉपिक्स हैं, इन 112 टॉपिक्स के 1100 टाइप के क्वेश्चंस हैं और इन्हीं में से पेपर आएगा। मतलब ये हाइपोथेटिकल है, दिल पे मत लेना, एग्जैक्ट इतना ही है। तो एक ना स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट है, ऐसा नहीं कि हवा में से कुछ भी आ जाता है, ये जनरल नॉलेज का पेपर है ऐसा बिल्कुल नहीं, स्ट्रक्चर्ड वे है, आप जो पढ़ते हो उसी में से आता है, बस वो पढ़ना मुश्किल है, है वो इतना सारा कि कहीं कहीं बार बच्चे नहीं कर पाते। ठीक है। Frequency of paper again 20 paper fixed है यहाँ पर, और यहाँ पर भी आपको 20 पेपर्स फिक्स्ड मिलेंगे। स्पेशलाइजेशन किसी से पूछोगे ना एक बार में नहीं बता पाएगा। सीए का एक पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन नहीं है, लेकिन उनको ऑडिट, टैक्सेशन और अकाउंटिंग पढ़ाया जाता है और बहुत ही डिटेल में पढ़ाया जाता है, हद से ज़्यादा। तो अगर आप जॉब करते हो ना, ऑडिट, टैक्सेशन, अकाउंटिंग में ही करते हो, मतलब बहुत ही कम चांसेस हैं इन तीन फील्ड से बाहर आपका कहीं पर जॉब लगेगा। तो स्पेशलाइजेशन भी यही है। यहाँ पर स्पेशलाइजेशन होता है मैनेजमेंट एंड कॉस्ट अकाउंटिंग। ये पेन 10 रुपये का है, 9 रुपये का तो नहीं लिख रहे, 11 रुपये का तो नहीं लिख रहे, और अगर लिख रहे हैं तो उससे कुछ प्रॉफिटेबिलिटी पर फर्क पड़ रहा है क्या, कॉस्ट एनालिसिस पर फर्क पड़ रहा है क्या, वो मैनेजमेंट को बताना कि हमें क्या मेजर्स, क्या कंक्लूजन्स डिराइव करके आगे इंप्लीमेंट करना चाहिए। समझ के बेसिस यही है। भैया क्या कॉस्टिंग सीए नहीं पढ़ते? पढ़ते हैं, लेकिन CMA वाले बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग पढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप स्पेशलाइजेशन सोच लो कॉस्ट, और यहाँ पर सोच लो ऑडिट, टैक्स, अकाउंटिंग, राइट।
आते हैं रिजल्ट पे। अगेन यहाँ पर है लेस देन वन परसेंट, यहाँ पर है वन टू टू परसेंट। ओ भाई अगर हंड्रेड स्टूडेंट्स पेपर दे रहे हैं, एक बच्चा या फिर दो बच्चे मैक्सिमम पास होंगे। दोनों ही कोर्स डिफिकल्ट हैं। यहाँ पर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है थर्टी सिक्स मंथ्स की, यहाँ पर है फिफ्टीन मंथ्स की। तो इसलिए सीएम में बच्चे सिक्स टू एट मंथ्स पहले भी बन जाते हैं। मतलब सीए थोड़ा सा इसलिए लेंदी करियर हो चुका है थर्टी सिक्स मंथ्स की ट्रेनिंग की वजह से। डन। कैंपस प्लेसमेंट, भैया कैंपस का ना कोई प्रोसेस ही नहीं पता था कि प्लेसमेंट होता कैसे है। देखो डिटेल में बात करेंगे प्रोसेस से रिलेटेड। सबसे पहले आप सीए बन गए, मुबारक, ढोल बजा देते हैं ठा ठा ठा, ठीक है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपको करना है सीए बनने के बाद। कहां पर करोगे? C M I B dot I C A I dot O R G पर रजिस्ट्रेशन हो गया भैया, ठीक है। फर्स्ट राउंड कंडक्ट होगा जिसमें ऑनलाइन शॉर्टलिस्टिंग होगा कंपनीज के थ्रू। आपने अपना सीवी अपलोड कर दिया कि भाई मैं इस अटेम्प्ट में पास हुआ हूँ, मैंने यहाँ पर आर्टिकलशिप की है, मैंने ऐसे ऐसे आर्टिकलशिप में काम सीखा है और इतना टाइम मेरे को लगा, मेरे ऐसे ऐसे मार्क्स थे ट्वेल्थ में, आपने पूरा सब कुछ अपलोड कर दिया। फर्स्ट राउंड में आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा ब्रांड्स के थ्रू। ब्रांड्स आपको शॉर्टलिस्ट करेंगे, ब्रांड्स ने शॉर्टलिस्ट कर दिया, उन्होंने फिर आपको PPT, pre placement talks, test, group discussion और इंटरव्यू राउंड के लिए बुलाया। भैया फॉर एग्जांपल मुझे ना टेन कंपनीज ने शॉर्टलिस्ट किया है तो मैं हर एक के इंटरव्यू राउंड में अपीयर कर सकती हूँ? नहीं। सीए इंस्टीट्यूट ने कहा मैक्सिमम फोर ऑर्गेनाइजेशंस, बस चार ऑर्गेनाइजेशंस आप अपनी फिगर आउट कर लेना कि भाई मेरे अकॉर्डिंग ये चार बेस्ट हैं, मैं तो इन्हीं के ही इंटरव्यू राउंड में अपीयर करूंगी। अगर उनमें सिलेक्शन नहीं होता तो बाहर, और अगर उनमें हो जाता तो वेल एंड गुड, डन। इनमें आप जाओगे। भैया क्या हर एक में जीडी इंटरव्यू टेस्ट सब में होता है? नहीं, कोई कोई ऑर्गेनाइजेशन ऐसी होती है जो आपके जीडी और इंटरव्यू राउंड कंडक्ट करती है, कोई कोई ऑर्गेनाइजेशन ऐसी होती है जो आपके चारों प्रोसेस कंडक्ट करती है। एट द एंड मतलब प्रोसेस फिनिश हो जाता है। आपके इंटरव्यूज जो हैं वर्चुअल मोड में होता है आपके पर्टिकुलर सेंटर्स पर एक पर्टिकुलर डेट में। ऐसा नहीं कुछ भी हवाबाजी हो, प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में आपके इंटरव्यू राउंड कंडक्ट होंगे। वहां पर आपने सब कुछ कर लिया, ठीक है। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, अगर आपका डेलॉइट में सिलेक्शन हो गया, मतलब कंफर्म हो गया, डेलॉइट ने बता दिया कि भाई हमने इस बच्चे को हायर कर लिया है, प्लेसमेंट दे दिया है, फिर आप किसी दूसरी कंपनी में अप्लाई नहीं कर सकते। ऐसा नहीं चलो भाई डेलॉइट में हो गया अब केपीएमजी भी करूंगा, है ना, केपीएमजी हो गया चलो भाई ई एंड वाई भी फोड़ूंगा, नहीं। एक बार बाबू सिलेक्शन हो गया, इसका मतलब अब आप हो चुके हो बाहर, अब आपकी ज़िंदगी बन गई, जाओ मजे करो। अब जो और बच्चे हैं उनको मौका मिलना चाहिए। तो ये प्रोसेस आपका चलता है पूरा का पूरा। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पहली बार शायद आपने सुना होगा, सीए बनने के बाद रजिस्ट्रेशन हुआ, फर्स्ट राउंड में आपकी फिर जो एप्लीकेशन उनको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, आपको जीडीपीआई राउंड के लिए बुलाया जाएगा, मैक्सिमम फोर ऑर्गेनाइजेशंस में आप अपीयर कर सकते हो, इंटरव्यू आपके एक पर्टिकुलर डेट पर होंगे, और अगर आप एक कंपनी में सेलेक्ट हो जाते हो तो दूसरी कंपनी में अप्लाई नहीं कर सकते। भैया ये जो कंपनीज आई ना, इस पूरे प्रोसेस में मैं फेल हो गया, मतलब मैं कर नहीं पाया अपना प्लेसमेंट, कोई बात नहीं, सेकंड राउंड होगा, फिर उसमें ऑनलाइन शॉर्टलिस्टिंग होगी, फिर आपको ऑफर जाएंगे, फिर आप मैक्सिमम फोर ऑर्गेनाइजेशन, फिर ऐसा प्रोसेस दोबारा चलेगा। ठीक है, तो अगर फर्स्ट राउंड में नहीं हो तो टेंशन मत लेना, सेकंड राउंड भी जिंदगी में आएगा और फिर प्रोसेस वैसे ही चलेगा। डन डन डन। ये है सीए का प्लेसमेंट प्रोसेस। बहुत सारे स्टूडेंट्स को फर्स्ट टाइम पता चला होगा। सीएमए का भी देख लेते हैं, इनका अपना खुद का प्लेसमेंट पोर्टल है, आप वहां पर जाओगे, कंपनीज और ऑर्गेनाइजेशंस ना वहां पर जॉब पोस्ट करती हैं। आप जाके देखोगे ना, आप नॉर्मली डालो तो सीएमए का वेबसाइट आएगा, वहां पर आपको जॉब्स मिल जाएंगी। हमने वो जो आई बटन में वीडियो है ना, उसमें भी डिटेल में बताया है। स्पेसिफिक डेट्स में कंपनीज को बुलाया जाएगा कैंपस में। जो सीएमए का प्लेसमेंट सेल है वो कहेगा कि भाई ठीक है, फिफ्टींथ अप्रैल को इन डिफरेंट ब्रांड्स को आना है हमारे कैंपस में प्लेसमेंट के लिए। उन्हीं डेट्स को डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज आएंगी, वो अपना written test, presentations, GD, PI round conduct करेंगे। सारे स्टूडेंट्स का जीडीपीआई कंडक्ट हो गया। उसके बाद सीएमए इंस्टीट्यूट कहेगा कि भाई अपने जो फाइनल सेलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं ना, उनका लिस्ट दो हमें। मतलब भैया अरे सुबह गए, शाम तक लिस्ट आया और जो सीएमए इंस्टीट्यूट है वो उसी टाइम अनाउंस कर देगा कि भाई आपका प्लेसमेंट हो गया, जाओ मजे करो। मतलब आप जब सुबह घर से निकलोगे तो शाम को या तो प्लेसमेंट लेकर आओगे या फिर नहीं, ये क्लैरिटी आपको होगी। डन। ये सीए का था और ये सीएमए का था। अब चलते हैं आगे। प्लेसमेंट असिस्टेंस दोनों ही जगह आपको ट्रेनिंग्स, वर्कशॉप सब कुछ मिलेगा। प्लेसमेंट का इंटरनल सपोर्ट देखो, सीए में तो अच्छा खासा सपोर्ट आपको मिलता है। एक ना सीए जो इंस्टीट्यूट है वो ब्रिज की तरह वर्क करता है। ब्रिज मतलब पुल, एक रोड से दूसरी रोड को कनेक्ट करने के लिए ब्रिज बनता है। ऐसे ही स्टूडेंट्स को एम्प्लॉयर से कनेक्ट करने के लिए सीए इंस्टीट्यूट एक ब्रिज का काम करता है। ठीक है, आईसीएआई के डिफरेंट चैप्टर्स, छोटे छोटे ऑफिसेज आपको डिफरेंट लोकेशंस में मिल जाएंगे। वहां पर कितने भी डाउट लेके जाओ, सारे डाउट आपके सॉल्व किए जाते हैं। तो सपोर्ट अच्छा खासा यहाँ पर है। सीएमए इंस्टीट्यूट में भी प्लेसमेंट सेल यहाँ पर वेल मैनेज्ड है। ठीक है, एक्सीलेंट सपोर्ट मिलेगा और प्रोसेस डिफाइंड है कि इस दिन इस टाइम ये चीज़ होनी है। बहुत ज़्यादा क्लैरिटी आपको इस चीज़ से रिलेटेड होनी चाहिए। अब आते हैं सैलरी कंपैरिजन की तरफ। Basis CA first attempt students और सीएमए फर्स्ट अटेम्प्ट स्टूडेंट्स। अगर हम फ्रेशर्स का सैलरी देखेंगे, सीए में है सेवन टू एट लाख रुपीस और सीएमए में है सेवन टू टेन लाख रुपीस। आज से पहले एक बहुत बड़ा हमारा था टेंशन, बच्चे आते थे, कमेंट करते थे कि भैया सीए का तो प्लेसमेंट फिफ्टी लाख का है, भैया हमारे तो टीचर ने बताया कि सीए तो कुछ कमाते ही नहीं है, भैया हमारे तो टीचर ने बताया सीएमए का प्लेसमेंट ट्वेंटी सेवन लैक्स का है। इतनी बड़ी टेंशन होती थी ना, उस सब का रीज़न क्या था कि इंस्टीट्यूट अपनी तरफ से नहीं बताता था कि कितना प्लेसमेंट गया है। वो टेंशन अब हो चुकी है ख़त्म। इंस्टीट्यूट ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर हर चीज़ कर दी है बिल्कुल क्लियर। जैसे ये ऑफिशियल स्क्रीनशॉट है, रीज़न इसको लगाने का ये है जिससे आपको पता चल जाए कि हमने ओरिजिनल डेटा यूज़ किया है। ठीक है जी। नंबर ऑफ कंपनीज रजिस्टर्ड तीन बार हुआ था, fifty second campus placement drive Feb March 2021, फिर अप्रैल मई 2021, सितंबर अक्टूबर 2021, मतलब 2021 में प्लेसमेंट ड्राइव तीन बार कंडक्ट हुआ। उसमें इतनी कंपनीज आई 113, 32 और 93। इतने स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया 7400, 1800, 7364। इतने जॉब ऑफर्स गए 4757, 1054, 4951, 3716, 701 और 2832, इतने जॉब ऑफर एक्सेप्ट हुए। एक चीज़ तो क्लियर हो गई, क्या भैया 2021 में सीए इंस्टीट्यूट की तरफ से 3716 प्लस 701 प्लस 2832 प्लस लगभग 7500 चार्टेड अकाउंटेंट्स को जॉब मिली है। अब भले ही पास कितने भी हुए हों, कैंपस से इतनी जॉब्स मिली हैं। अगेन मैं नहीं बोल रहा, सीए इंस्टीट्यूट का डेटा बोल रहा है। अब तो हम बिल्कुल ये ठोक बजा के कह सकते हैं। अगर हम पहले ये बात बोलते बहुत सारे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन आते कि पता नहीं आपको कितना मेहनत लगती है सीए में, ये है वो है। भाई इंस्टीट्यूट बोल रहा है, मुझे टेंशन मत देना। इंस्टीट्यूट ने खुद कहा 2022 का सिर्फ एक अटेम्प्ट का डेटा था और उसमें भी आप देखोगे 5538 स्टूडेंट्स को जॉब मिला है। डन। रजिस्टर हुए थे 10,000, लगभग 50% स्टूडेंट्स। Good to go. अब आ जाते हैं भैया हाईएस्ट सैलरी कितना है। हाईएस्ट सैलरी 30 लैक्स, 22 लैक्स, 15 लैक्स और 25 लैक्स। इसमें टॉप नॉच अमाउंट पकड़ लेते हैं 30। इंटरनेशनल में देखें 33.22, 32.76 इंटरनेशनल ये लिखा हुआ है। इंटरनेशनल पोस्टिंग और डोमेस्टिक ब्लर है, मुझे पता है, हम टेबल बना सकते थे लेकिन इंटेंशनली स्क्रीनशॉट लगाया गया है। तो अब आपसे कोई भी पूछे कि सीए का हाईएस्ट प्लेसमेंट कितना है, आप उसको बोल सकते हो 35 लाख रुपीस, 35 लाख रुपीस, 35 लाख रुपीस। <laughs> याद कर लेना। कोई अब आपसे कुछ भी कहे कि 1 करोड़ है, 2 करोड़ है, या फिर 10,000 है, 20,000 है, नहीं, 35 आपके पास एक अमाउंट आ गया है। ये लेटेस्ट डेटा है, कोई और ऑफिशियल अपडेट आता है हम आपको डिस्क्रिप्शन में बता देंगे। सीएमए में उन्होंने बिल्कुल क्लियर कट बताया कि भाई इतने ऑफर है, हाईएस्ट सीटीसी है 22 लैक्स, एवरेज है 10 लैक्स का और नंबर ऑफ कंपनीज आई 40 प्लस। और ये जो स्टार है ना, स्टार, इस स्टार का मतलब है ऑल टाइम हाई, आज तक इससे ज़्यादा हाईएस्ट गया ही नहीं। ये डेटा है 27 जून 2021 का, ये लेटेस्ट था वेबसाइट पे जब हमने चेक किया। आप अगेन कोई आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिला है, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप मुझे दे दो कमेंट में, मैं वो डेटा भी अपडेट कर दूंगा। तो सॉर्टेड हो चुका है सीन। 35 लैक्स का तो आपको सीएमए मिलेगा और 22 लैक्स का आपको हाईएस्ट सीएमए में मिलेगा। वही चीज़ यहाँ पर हमने लिख दी है कि एवरेज देखो सीएमए में 10 लैक्स का इन्होंने अपने आप बता दिया, फिर भी मैंने 7 टू 10 लिख दिया क्योंकि पहली बार इतना हाईएस्ट गया है, और यहाँ पर 7 टू 8। भैया 5 ईयर्स के बाद 12 टू 18, Twelve to fifteen, twenty five to forty, eighteen to twenty five और इंटरनेशनली forty to forty five, thirty to thirty five. ये स्ट्रक्चर है और ऐसे ही करके जॉब होता है इंक्रीज। भैया अगर आपने हमें सजेस्ट किया था एम बी ए फाइनेंस और हमने वो कर लिया, डिफरेंट हो सकता है। आपने एम बी ए फाइनेंस कर लिया, आपने पी एच डी कर लिया अब्रॉड से, आपने कोई एम आई एम प्रोग्राम कर लिया, आपने फाइनेंशियल ब्लॉग्स लिखने स्टार्ट कर दिया, आपने कोई अपने बहुत तेज़ी के साथ कंपनीज को स्विच किया, उन सब में थोड़ा सा प्लेसमेंट अमाउंट डिफरेंट हो सकता है। लेकिन नॉर्मल कोर्स ऑफ एक्शन में आपने सीए और सीएमए किया है तो इतना सैलरी का स्ट्रक्चर आपका होगा। डन है? चलो जी, अब आ जाते हैं पर्पस एंड रिकॉग्निशन का एक्सप्लेनेशन की तरफ। पर्पस देखते हैं जी पहले। Only signing authority of audit in India. क्या जी क्या? सीए सिर्फ और सिर्फ साइनिंग अथॉरिटी है जो ऑडिट को साइन करते हैं। आप किसी और से चाहोगे साइन कराना वो नहीं कर सकते। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट अकाउंट्स को अगर साइन करना है वो कौन करेंगे? सीएमए। सीए कर सकते हैं भैया? नहीं कर सकते। दोनों एक दूसरे का काम नहीं कर सकते। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा क्लैरिटी है, दोनों के रोल बिल्कुल स्पेसिफिक है। यहाँ पर रोल्स स्पेसिफिक, यहाँ पर भी रोल्स स्पेसिफिक। डन। इनका काम होता है जितने भी पी एंड एल बनती है, बैलेंस शीट बनती है कि भाई उसमें कुछ गड़बड़ तो नहीं है, सब ट्रांसपेरेंसी के साथ बताया गया है क्या, कोई दिक्कत तो नहीं हुई, एक करोड़ का एक्सपेंस एक करोड़ ही बताया है ना, ऊपर नीचे तो नहीं किया है। ये ट्रांसपेरेंसी का ध्यान रखते हैं और अपना साइन कर देते हैं कि भाई हमने ये रिपोर्ट चेक कर ली है, सब कुछ ठीक है। ठीक है, यहां पर आ गया कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट अकाउंट्स को वो चेक करेंगे। ठीक है, उसके बाद उस सारे डेटा को यूज करके प्लानिंग करते हैं। क्या करते हैं? फाइनेंशियल प्लानिंग करते हैं और फॉरकास्टिंग करते हैं फ्यूचर का। देखो प्लानिंग हमेशा फ्यूचर की होती है भाई, पास्ट की क्या ही प्लानिंग करोगे, पास्ट से तो आप लर्निंग करते हो। तो ये डेटा को यूज करेंगे जितना भी फाइनेंशियल डेटा है, और मैनेजमेंट को देखो नाम में ही क्या है, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट, तो मैनेजमेंट से कुछ तो इनकी बातचीत होगी। मैनेजमेंट को ये डेटा यूज करके कुछ कॉन्क्लूजन्स देंगे, कुछ प्लानिंग करके देंगे कि सर ऐसे ऐसे आप अपनी ज़िंदगी को आगे लेकर जा सकते हो, मतलब कंपनी को आगे लेकर जा सकते हो, राइट। तो दोनों के स्ट्रक्चर और वर्क प्रोफाइल बहुत डिफरेंट है। अब आते हैं करियर पाथ की तरफ। देखो सीए पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों में वर्क करते हैं। एंटरप्रेन्योरशिप प्राइवेट प्रैक्टिस में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। प्राइवेट प्रैक्टिस में आपको chartered accountants tier one, tier two, tier three हर सिटी में मिल जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे ज़्यादातर वर्क सीएमए का प्राइवेट सेक्टर में, गवर्नमेंट सेक्टर में कंपैरेटिवली, क्योंकि ये कंपैरिजन वीडियो है, कंपैरिजन में कम मिलेगा। ठीक है, और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, मैनेजमेंट अकाउंटिंग और इंटरनल ऑडिटिंग में आप वर्क करते हो। ग्लोबल रिकॉग्निशन, देखो जो सीए है और जो सीएमए है, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट, दोनों इंडिया के कोर्स हैं, तो इनका जो स्ट्रक्चर है ना पूरा वो इंडिया से रिलेटेड ही है। लेकिन आप यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा सीए हो तो मिडल ईस्ट, सार्क कंट्रीज जैसे श्रीलंका वगैरह, इनमें जॉब कर सकते हो।
हाँ, आपको कुछ फाइनेंशियल कोर्सेज या सर्टिफिकेशन करने होंगे 3 4 5 6 मंथ्स के। अच्छा, ऐसा मत सोचना कि वो डिफ़िकल्ट होंगे। अब आप सीए और सीएमए में हो, आप ट्वेल्थ पास नहीं हो, राइट। आपका जो वर्किंग नॉलेज, आपका जो मेंटल Aptitude है वो बहुत स्ट्रांग हो चुका है। तो यहाँ से जो वो 3 टू 4 मंथ्स का जो सर्टिफिकेशन है उसका सफ़र बहुत ईजी होगा। वो सर्टिफिकेशंस वगैरह करके आप अब्रॉड में भी जॉब कर सकते हैं। बहुत सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स और सीएमए कर रहे हैं। कॉमन पॉइंट्स एक बार देख लेते हैं। सीए और सीएमए में रिजर्वेशन है नहीं, अगर दम है आओ पेपर क्लियर करो और जाओ, राइट। यहाँ पर सीट्स भी फिक्स्ड नहीं है कि भाई इस साल 10,000 सीए बनेंगे या 15,000 सीएमए बनेंगे, हर बार रिजल्ट थोड़ा सा वेरिएशन में रहता है। प्रेशर ऑफ इंटरनल्स, यहाँ पर सिर्फ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है, ऐसा नहीं आपको हाफ ईयरली प्रोजेक्ट्स और एनुअल प्रोजेक्ट्स, इंटरनल एग्जाम हर ट्यूसडे, वो सब नहीं होता। सिर्फ आपको यहाँ पर ट्रेनिंग्स हैं जो कंपलसरीली अटेंड करनी है, ठीक है। ज़्यादातर हर सिटी में आपको सीए और सीएमए से रिलेटेड कोचिंग मिल जाएगी। जो सीए की पढ़ाई कराते हैं 90% केस में वही आपको सीएमए की कोचिंग देंगे। बहुत ही कम टीचर्स हैं जो खाली सीएमए और खाली सीए की कोचिंग प्रोवाइड करते हैं। एम्प्लॉयर का रिकॉग्निशन देखो, आईसीएआई हो या फिर आईसीएमएआई हो, दोनों ही रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट हैं, दोनों के ही सर्टिफिकेशन टॉप फाइनेंस एजुकेशन में आते हैं। और सीए को ट्रस्ट किया जाता है रेप्यूटेशन के साथ कंपनी के, सीएमए को ट्रस्ट किया जाता है फ्यूचर और ग्रोथ के साथ। तो आपको कभी भी मतलब ये फील नहीं होगा कि यार एक कम है एक ज़्यादा है, राइट। प्रोफेशनल माइंडसेट से बिल्कुल सब सेम है। पर्सनल माइंडसेट से किसी को कोई प्यार है भाई सीए से या सीएमए से, वो अलग चीज़ है, राइट। प्रोफेशनल तरीके से आपको दोनों को अपॉर्चुनिटीज़ हैं। आप जाओगे मार्केट में, आपको वो जो बेसिस है रोटी कपड़ा मकान, उसकी टेंशन कभी नहीं होगी, जॉब मिलेगी ही मिलेगी। हाँ, वो जो ग्रोथ है, वो प्रॉस्पेक्ट्स हैं, आपका फ्लो है, वो सब कुछ आप पर डिपेंड करता है, आपके पर्सनल कैलिबर पर डिपेंड करता है, आपके API that is aptitude, personality, interest पर डिपेंड करता है। इसी के साथ ये वीडियो होती है फिनिश। भैया एक ना सीए और एक ना सीएमए, इन दोनों में ना एक वीडियो ऐसा बना दो कि हमें पता चल जाए हमारा इंटरेस्ट किस में है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं ना। मेरा नाम है सार्थक, मैं हूं एक Career एजुकेटर। इस चैनल पर आपको कॉमर्स Career और कॉमर्स कॉलेज से रिलेटेड बहुत ही डिटेल में वीडियोस मिल जाएंगी। Bye bye.